Hello my YouTube family, once again welcome back to Arrow Gaming और हम लोग आ चुके हैं एक और वीडियो के साथ। तो फाइनली Charge Buster के ऊपर टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोग बहुत टाइम से बोल रहे थे कि आईबी भाई चाहिए, एंड now मैं यहाँ पे पांच ऐसी टेक्निक बताऊंगा जिसके बाद आप Charge Buster बहुत अच्छी तरीके से चलाने लग जाओगे। तो अगर अभी तक आप चैनल पे नए हो, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे जरूर सेट करें। रोज आधा सात बजे शाम को लाइव स्ट्रीम होता है, उसमें भी आप आना मत भूलें। तो बढ़ते हैं सबसे पहली ट्रिक की तरफ जो कि होने वाला है चार्ज विद मूवमेंट। अब देखो, Charge Buster एक ऐसी शॉर्ट रेंज गन है जिसको करीब में चलाना बहुत मुश्किल है। अगर हम इसको चार्ज कर रहे होते हैं तो मूवमेंट ज़्यादा नहीं हो पाता है और एनिमी हमको आसानी से ख़त्म कर देता है। तो करना क्या है, हम लोग को यहाँ पे मूवमेंट करते करते चार्ज करना है इसको। कैसे? जंप एंड चार्ज टेक्निक, यानी कि जैसे ही हम जंप कर रहे होते हैं और जिस मोमेंट पे हम लोग एयर में होते हैं, हवा में होते हैं, उस टाइम ही हम लोग इसको चार्ज कर सकते हैं। और इसको पूरी तरीके से चार्ज करना ज़रूरी नहीं, पार्शियल चार्ज करके भी काम चल सकता है। अब यहाँ पे अगर आप देखो, मैं जैसे ही जंप कर रहा हूँ, जंप करने के बाद ही हवा में ही उसको चार्ज करना शुरू कर दे रहा हूँ। अब इससे होता क्या है, जब हम जंप कर रहे होते हैं तो मूवमेंट हमारा हो रहा होता है और जब हवा में ही हम लोग चार्ज करना इसको शुरू कर देते हैं तो जैसे ही हम लोग ज़मीन पे पैर हिट करते हैं, हम लोग इसको रिलीज़ करके शूट कर देते हैं, तो हमारा मूवमेंट भी होता रहता है और इसको हम चार्ज करके शूट भी कर पाते हैं। अब यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रखने की ज़रूरत है, आपको इसको बहुत ज़्यादा चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है। पार्शियल चार्ज यानी कि थोड़ा सा चार्ज किया, शूट किया, फिर से मूवमेंट किया, फिर से थोड़ा सा चार्ज करके शूट कर दिया। यहाँ पे आप देख पा रहे हो किस तरीके से मैं इसको यूज़ कर पा रहा हूँ। Number two technique, TPP angles या फिर glitch fire. Third person perspective angles की बात करें तो आपको इसको बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ करना है अगर आप यहाँ पे Charge Buster यूज़ कर रहे हो। ग्लिच फायर की बात करें तो देखो, ग्लिच फायर एक ऐसी टेक्निक बोल सकते हैं जिसको बहुत सारे स्पोर्ट प्लेयर्स यूज़ भी करते हैं। इसमें करना क्या होता है दैट आपको थोड़ा सा जो कवर है उससे दूर आ जाना होता है, जो एंगल मैं यहाँ पे बनाया हूँ ग्लू वॉल से। एंड इसके साथ साथ आपको क्या ध्यान रखना होता है, जो आपका एम है, कॉर्सेर है, वो यहाँ पे जो ग्लू वॉल या कवर है उससे हल्का सा राइट साइड बाहर निकल रहा हो। अब फाइट करते करते क्लोज रेंज में ये चीज़ करना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आप ये टेक्निक यूज़ कर पाओगे। इससे फ़ायदा ये है कि एनिमी आपको देख भी नहीं पाएगा, और जब वो आपको अच्छी तरीके से देख नहीं पाएगा तो शूट करने की चीज़ तो बहुत दूर की बात है। तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप टीपीपी एंगल्स की बात करें, लेफ्ट एंगल से भी कभी-कभी आप टीपीपी ले सकते हो इसको पूरी तरीके से चार्ज करके, ठीक है। अब इस चीज़ में आप इसको ज़्यादा चार्ज कर सकते हो। जो मूवमेंट वाली ट्रिक बताई थी मैंने, उसमें आप पार्शियल चार्ज कर रहे थे, बट इस टेक्निक में आप Charge Buster को और ज़्यादा चार्ज कर सकते हो, हैविली चार्ज कर सकते हो, जिससे एक शॉट में एनिमी खत्म हो जाए।
तो यहाँ पे अगर आप देखो टीपीपी एंगल्स और ग्लिच फायर टेक्निक कितना ज़्यादा यूजफुल है। अब यहाँ पे देखो मैं कितनी तेज़ी से कवर में भी वापस आ रहा हूँ। देखो यहाँ पे मैंने इसको चार्ज किया, आगे गया और जंप एंड शूट किया मूवमेंट होते होते, और एक और शॉट करे करके वापस कवर में आ गया। ध्यान से देखो किस तरीके से मैंने इसको शूट किया और वापस जल्दी से कवर में आ गया। तो यहाँ पे टीपीपी एंगल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, glitch fire close range charge buster के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छी लगी हो, मेक श्योर आप लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो अगर अभी तक आपने नहीं किया है, बेल आइकन प्रेस करो, उसको ऑल पे जरूर सेट करो सो that आगे जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। बढ़ते हैं हमारी अगली टेक्निक की तरफ। तो नंबर थ्री ट्रिक हमारी होने वाली है हेडशॉट ट्रिक। अब चार्ज बस्टर की बात करें, देखो हेडशॉट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है because अच्छा खासा डैमेज दे देती है चार्ज बस्टर, लेकिन फिर भी आपको अगर पार्शियल चार्ज करना है, यानी कि थोड़ा सा चार्ज करके हिट करते हैं, तो हमें पता है कि उस मोमेंट पे हमको हेडशॉट मारना इंपॉर्टेंट है। अब हेडशॉट मारने के लिए देखो यहाँ पे चार्ज आपको करना है और उसके बाद देखो मेरा मेन जो काम होता है वो एनालॉग से होता है, जो लेफ्ट जॉयस्टिक है पूरा एमिंग उससे जा रही है और मैं कर क्या रहा हूँ, जो मेरा एम था आपने देखा होगा कि जो हेड है उसके आसपास रख रहा हूँ, बिल्कुल एक्यूरेट तो आप चाह के भी नहीं कर पाओगे, बट हाँ अगर आप नेक और हेड के बीच में एम रखोगे then headshot लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। और जो एमिंग करनी है वो जॉयस्टिक से करनी है, ठीक है। आपने क्या किया, कैमरा एंगल से एम करके आसपास सेट कर लिया नेक और हेड के, लेकिन जो एंड की एमिंग होगी वो आपकी कॉम्बिनेशन से होगी, यानी कि जॉयस्टिक जो लेफ्ट में एनालॉग होता है उसको और आपका जो एमिंग है उसके साथ जो आप कॉम्बिनेशन बनाते हो तभी आपका इस तरीके से एम हो पाएगा चार्ज बस्टर से। क्लोज रेंज में बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपको प्रॉपर एम लेना। अगर आप प्रॉपर एम लेना सीख गए चार्ज बस्टर के साथ, आप आसानी से हेडशॉट कनेक्ट कर पाओगे। नेक्स्ट आता है नंबर फोर, जो कि होने वाला वन टैप ग्लू वॉल। अब देखो ग्लू वॉल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि वन टैप हिट और ग्लू वॉल बनाना कुछ इस तरीके से आपको इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इसके बहुत सारे फायदे हैं। एक तो चार्ज बस्टर का डैमेज काफ़ी ज़्यादा रहता है और चार्ज बस्टर एक ऐसी गन है जिसमें आप ड्रैग वाली टेक्निक यूज़ नहीं करते हो, तो आपको इस चीज़ की प्रैक्टिस करना पड़ेगा। Because normal में क्या है, आप ड्रैग करके ड्रैग डाउन करके वॉल लगा लेते हो, लेकिन इसका सीन थोड़ा सा अलग है, तो आपको इस चीज़ की प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना आप चार्ज बस्टर नहीं चला पाओगे। अगर आप वन टैप ग्लू वॉल नहीं लगा पा रहे हो चार्ज बस्टर के साथ, then close range में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है अगर आप चार्ज बस्टर यूज़ कर रहे हो। मेक श्योर आप इस टेक्निक को भी मास्टर जरूर करो। तो अगर अभी तक आपको वीडियो अच्छी लग रही हो, मेक श्योर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे जरूर सेट करें। बढ़ते हैं नंबर फाइव ट्रिक की तरफ, जो कि होने वाली है इफेक्टिव कैरेक्टर स्किल्स। अब कैरेक्टर्स तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते ही है हर एक चीज़ के साथ, बट अगर चार्ज बस्टर की मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे देखो क्रोनो एक बहुत अच्छा कैरेक्टर है एक्टिव स्किल की अगर मैं बात करूँ, because charge buster Chrono का जो ये सर्कल होता है उसके अंदर बहुत ज़्यादा अच्छा काम करती है, because जितना ज़्यादा क्लोज रेंज में एनिमी होगा उतना ज़्यादा चार्ज बस्टर अच्छे से काम करेगी। लेकिन इसके साथ साथ स्काइलर भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे कारगर साबित हो सकता है, बिकॉज स्काइलर की बात करें जो वन टैप ग्लू वॉल टेक्निक है वो अगर आपको यूज़ करना आती है आपको एचपी भी देगी। स्काइलर से वॉल भी ब्रेक करके इंस्टेंटली रिलीज करके यहाँ पे क्लोज रेंज में एनिमी को ख़त्म कर सकते हैं। बहुत ही सही कैरेक्टर है स्काइलर भी, क्रोनो भी। हालांकि मैं वुकोंग सजेस्ट नहीं करूंगा, वुकोंग उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, बिकॉज जैसे ही आप चार्ज करना शुरू करोगे आपका वुकोंग जो है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो स्काइलर और क्रोनो बहुत अच्छे कैरेक्टर हैं, बट इसके साथ साथ हयातो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हयातो रखना यहाँ पे मैंडेटरी है अगर आप चार्ज बस्टर चला रहे हो। चार्ज बस्टर में हयातो यहाँ पे बहुत काम आएगा। वन टैप में भी एनिमी खत्म हो सकते हैं बिकॉज वेस्ट पेनिट्रेट हो जाती है तो डैमेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके साथ साथ एक कैरेक्टर मैं और सजेस्ट करूंगा जो कि होने वाला है डीबी, यानी कि इसकी स्किल जो है ना बहुत ज़्यादा काम की है। अब मैं आपको एक छोटा सा नमूना भी दिखा देता हूँ। डीबी की स्किल क्या है, जैसे कि हम शूट करते हैं हमारी मूवमेंट स्पीड बढ़ जाती है। अब यहाँ पे अगर मैं चार्ज बस्टर ले लेता हूँ तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा मूवमेंट स्पीड आ गई है मेरे अंदर। तो मूवमेंट के लिए कैली और डीबी भी यूज़ कर सकते हो आप। तो होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे जरूर सेट करें। Best character combination for rushes के ऊपर वीडियो चाहिए तो इस वीडियो का लाइक एम है 20,000 लाइक का। जल्दी जल्दी सब लोग लाइक कर दो सो दैट हमारा ये जो लाइक एम है कंप्लीट हो जाए। 7 बजे मिलता हूं आप लोग से लाइव स्ट्रीम में। Till then good bye, take care.